कि नमस्कार स्रीमादी मोहरी देवी तापड़िया कन्या महाविदयले की यूटियूब चनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है जितंदर प्रजापत हम डाटाबेस मेरेजमेंट सिस्टम के अंदर फोक्स प्रो पढ़ रहे थे जो की माइक्रोसोफ्ट विजूल फोक्स प्र करना हो उसके अंदर कुछ मोडिफाय करना हो उसको सर्च करना उसको ब्राउज करना हो तो कैसे करूंगा आज हम बात करेंगे कुछ इस्पेशल की कमांड्स की जो कि हमारे टेबल हमने बना ली है जैसे यह मेरी टेबल है डोर नंबर नेम फादर स नेम और क्लास जिससे आज तक हमने जो काम किया हो यह किया की यह जो लाइन हो प्रोज जो होती है उन watering क्या जाए है हम यहां पर कुछ डाटा डाल रहे थे, यहां से कुछ डाटा निकाल रहे थे, यहां से डाटा सलेक्ट कर रहे थे, यहां कर डाटा एडिट कर रहे थे, तो सारा जो काम था हमारे यहां पर था, अब हम जो हो काम करेंगे इस structure पर, इसके उपर, कि जिससे अगर मुझे यहां पर उसके सब्जेट का अगर को नम डालना हो तो वह केसे डालूगा मैं अगर इसको क्लास या फिर फाजर स्वें को हटाना हो तो वह केसे हटाऊंगा मैं मुझे देखना हो कि मेरी टेबल के अंदर क्या-क्या बना हुआ है जिससे अगर किसी डाबेस एडिमिस्टेटर ने ए अगरीशा तो आपको समझने मेंसानिन यह होगी हो इस प्रोब्लम को दिए ज़्यानर में पता होने के यह ज़रूरी है कि आपके पथा हो कि आपके data की structure किया है तो इस्कोर का प्रता कैसे लगांगे इस और वे तरह हम च्यार है व 모습 अ कमांड पढ़ने वाले हैं कि आप धान रखेगा, मैं पहले से बता रहा हूँ, यह जो है वो structure से related है, इसकी body से related है, schema से related है, जो पहले हमने पढ़े थे, उसो data से related थे, जैसे हम बात करते हैं, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं पहले कौन जोन से पढ़ने वाले हैं, display structure, अपना पहला जो है command वो हो जाएगा, दूसरा command जो हो जाएगा, वो हो जाएगा, modify, modify structure, उसके बात तीसरा जो हो जाएगा, वो हो जाएगा, डारेक्ट्री, डारेक्ट्री command और अपना चोथा जो है, वो हो जाएगा, copy structure to, यह जो command है, आपने देखा, कि इसके अंदर की नामों से ही पता चल रहा है, इस चारों के तो नामों से ही पता चल रहा है, कि इसके अंदर डिस्पले करवाएगा एक structure को, बोडिफाई करवाएगा structure को, यह डारेक्ट्री बताएगा कि कहां पर है, और यह बताएगा कि जो copy है, इस structure को कहां copy करना है, तो अपने इसके अंदर बार बार एक नाम मारा structure, क्या होता है structure, टेबल का structure क्या होता है, तो जैसे आप देखोगे, कि एक building जो होती है, उसका structure क्या होता है, कि इसके अंदर कितने कमरे हैं, इसके अंदर कितने bathroom है, कितने guest room है, यह सब जीज़ी जो होती हो, कहते हैं, structure है इ इसका मतलब इसके अंदर रहने वाले लोगों के बारों में चर्चा नहीं हो रही इसकी सरल चला कैसी है यह कैसा बना हुआ है इस चीज का जो पता लगाते हैं उसे कहते हैं structure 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 का मतलब हुआ कि यह किस परकार का दिखेगा किस परकार का होगा तो table क्या होती है structure इस परकार किस तरकार कुछ वेल्टी है को इस प्रकार इसे प्रणचना है यह मूल रूप सरचना है कि इस परकार का डाटा तो डालना ही पड़ेगा यहां पर यह अगर क्लास होगी तो इस परकार से जो सरचना को डिफाइन करता है इसको कहते हैं इस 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 प्रक्शर के साथ में एक और चीज याद रखना कि हम जो सारे कमाड देते हैं वो कहां देते हैं हम कमाड देते हैं एक कमाड विंडो के अंदर जो की Microsoft Visual Fox Pro 640 के लिए जो हम पहले से आपको शूरु शुरु शुरु बढ़ायता मैंने कि किस परकार से होता है यह टाइटल बार हो गया यह मेन्यू बार हो गया यहां पर इस्टेटस बार हो गया और यहां पर जो है वो होता है कमाड विंडो इस कमाड विंडो के अंदर जब हम यह Display Structure का दानेंगे तो सबसे बेल इसका क्या होगा इस कमाड का प्रयोग करके आप जो ओपन जो खुली हुई एक टेबल है उसका प्रारूप देख सकते हैं किस परकार से बनी हुई है वो देख सकते हैं तो इसको एक्जाम्पल लेके देखते हैं तो सबसे पहले तो आपको कोई भी जो टेबल है उसको ओपन करना पड़ेगा ओपन करने के लिए कौन सा अपन यूज लेते हैं यूज टेबल का नाम यूज इमप ये एक अलग जो है वो कमांड जिसको पहले पड़ा चुके हूँ मैं तो आपको वो पिछले वाली वीडियो को जाकी मिल जाएगी उसके बाद में हम करेंगे कि इस टेबल जैसे अपन यूज इमप करेंगे इस टेबल को करन टेबल बना देगा जिसको यूज में ले रहा है उसके बाद में जैसे डालूंगा डिस्प्ले इस्प्ले इस्ट्रक्चर तो वो क्या करेगा आपके सामने एक विंडो खोड़े के देगा इसके अंदर आपके पास टेबल का वो जो है सरन से ना होगी और उसके अंदर ये बता रिखेगा क्यों सी वेल्यू किस परकार की है किस परकार की नहीं है और उसको किस परकार से यूज लिया जाता है तो आपने देखा कि data type उसका size कितना है वो सब आपको बताएगा किस परकार से लिश्ट कुलेगी जैसे यह ऐसे होगया नेम यहाँ नाम लिखा होगा यहाँ पर होगा टाइप टाइप क्या होगा इसका करेक्टर साइज तो इसके साइज जैसे मान लीजी होगया बीस यहाँ पर होगया रोल नमबर रोल नमबर के अंदर क्या है इसका टाइप क्या होगा इसका टाइप क्या होगा इसका क्या होगा इसका क्या होगा पांच साइज तो इस परकार से अपने पास यह पता चल जाएगा कि हमारी जो टेबल है उसका स्ट्रक्शर क्या है अब आप देखो कि अगर यही टेबल होती तो हमें किस परकार सी दिखती पहले इसकी structure बनाते तो हम कैसा बनाते table का structure इस परकार बनेगा name roll number यह इसका प्रारूप है कि किस परकार की table है यह और यह table दिखती कैसी है यह इसका यह होगा अब इसके अंदर हम अगला जो command है उसका discuss करते हैं command number दो की बात करते हूं मैं यहां पर इसका नाम है modify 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 structure का क्या मतलब हुआ जैसे आपको लगा कि आपकी table के अंदर कुछ गलतियां हो गई या फिर समय के साथ आपकी table को अगर आप उसके अंदर बदलाऊ जाना है उसके अंदर changes लाने है उस situation में आप उस table के अंदर कुछ इस परकार का data करना चाहते हैं जो कि औरेटी जो फिल्ड्स हैं वहां पर अवेलेबल नहीं है तो आप एक फिल्ड एड करेंगे उसको एड करने के लिए क्या करेंगे आप यहां पर वही यूज एक्जाम्पल देखें इसका कि यूज employee modify मोडिफाइ स्ट्रक्चर को मोडिफाइ कर दीजिए तो उसके अंदर क्या आएगा वही वानी लिस्ट वापिस आएगी नेम, टाइप, साइज, इसके अंदर पहले अपना नेम था, टाइप था इसका करेक्टर, साइज था बीस, रोल नमबर था, इसके अंदर करेक्टर था निूमरीक, उसकी साइज थी पाँच, अब मैं चाहता हूँ इसके अंदर class भी एड करतू, class, class क्या है, नमबर होगा अगर में class अगर एक दो तीन चार पांच ये class ली उज ले रहा हूं बार विज तक की class है तो number होगा नहीं तो मैं character यूज लोगा तो इसके अंदर मैं number ले रहा हूं निमरिक वेल्यू class जो है वो दो number में आ जाएगी 99 से जदा कोई class नहीं होती तो ठीक है दो number में होगी जैसे ही मैं ऐसा करूंगा तो table का structure किस परकार से बदल जाएगा इस परकार से अब यहां पर तीन आएगे पहला आएगा नेम दो number अब यहां पर तीसरा class भी एड हो पूरा एक बाकाईदा आपके सामने ग्राफिकल होगा यहां पर ओके लिखा होगा यहां पर एड करने के लिए option होगा cancel करने का option होगा और delete और inside करने का जी option होगा तो आपने यह देखा कि किस परकार से यह Microsoft Visual Studio Fox Pro का जो पार्ट है उसके अंदर इजी ली हम graphical interface का यूज लेत आहरे सबसे पहले समझें आपकी डिया अईयर क्या होता है यहिसे मैं आपसे यहथा क्या कहां रहते हैं तो आप बताओगे कि हम जस्वंद्गर्ड में रहते हैं, जस्वंद्गर्ड के अंदर भी एक रोड है, जो है कि नेसल हाईवे 95 है, उसके सामने भी एक रोड जाती है, जो कि कसुम्भी रोड है, कसुम्भी रोड के उपर भी यह जो महास्तुरी भोवन है उसके सामने जो है वो है College उसके अंदर हम रहते हैं उसके अंदर भी जो BA Part 1 या फिर Second है BA Part 2 के अंदर जिसका Section B है उसके अंदर हम रहते हैं तो यह आपने क्या कि आपकी जगे है उसका आपने डारेक्टराइज कर दिया डारेक्टरी बना दी पहले बंद व्यक्ति यहां पर आएगा यहां पर यहां पर तो मेरे पास जो मुझे चाहिए वह चीज मुझे मिल जाएगी जिस शुडेंट से मुझे बात करनी है तो उसको कुछ मेसेज देना है तो मैं यहां पर आपसानी से दे पाऊंगा अगर मुझे इतना पता हो अगर मैं यह कहूं कि आप यह यह कि इतने नंबर हाईवे पर आप आके मिल लेना तो वहां 2000 लोग है आप स्पेसिफिकली नहीं पता सकते तो जब भी हम कंप्यूटर के अंदर डेटा यूज लेते हैं तो हम एक उसको कहीं पर सेव करते हैं उसको हम क्या कहते हैं डायरेक्टरी डायरेक्टरी का मतलब होता है आप फोल्डर समझ लीजिए किसी भी जगे पर जैसे माई कंप्यूटर है जैसे सी या डी डी के अंदर माई डोग डाटाबेस फोक्स प्रोग जो भी इसका फॉल्ड फाइल पॉर्मेट क्या होता है डी बी एफ यह या एक एक डूट डी बी एफ तो यह इसका क्या हो गया डायरेक्टरी हो गई आपको पता चल गया कि इसकी लोकेशन कहां पर है ठीक है अब हम इसके अंदर एक्जाम्पल लेके देखते हैं और देखते हैं किसका क्या क्या उप्योग होता है और किसकी परकार्च उप्योग होता है तो हम पहला इसका एक्जाम्पल लेते हैं पहले एक्जंपल क्या है दि आ यार डेक्टरी क्या होगा तुर्टरी देने से क्या होगा की पर्टिकुलर जैसे मेरा जो folks who installed या इकर इस जो file है c के अंदर mydoc इसके अंदर की इस folder की अंदर की जो土 dbf file होगी उनकी list यहां पर बन जाएगी यहां पर जो है list बन जाएगी क्योंकि वहां पर कमानड देंगे उसके list बन जाएगी और उसके अंदर हम use ले पाएंगे या फिर पता कर पाएंगे कि कौन-कौन सी file ने इसके अंदर है या नहीं है अब इसके अंदर क्या होता है second चीज यह जो पहला इसके example होगा उससे क्या होगा जो भी dbf दाम की file ने जो होगी उसकी list बन जाएगी अब इसके अंदर क्या होगा मैं star करके dot star करता हूँ start dot star का मतलब क्या हुआ इस star का मतलब है कि file का नाम अगर मैंने dot star star बनाए इसका मतलब होगा file name star का मतलब होगा कोई भी file name और यह होगा file extension या फिर file का type extension define करता है नहीं कि किस type टी file अगर dot mp3 है तो dot mp3 का मतलब गाला है वो dot mp4 है इसका मतलब video है dot pdf है मतलब पढ़ने की चीज़ है इस परकार से dot jpG है इसका मतलब कोई image file है तो यह होगा file type के मतलब इस directory के अंदर कोई भी file type किसी भी फरकार की file हो मुझे सारी बता दो और यहां पर यह क्या बात करेगा कि किस फरकार की file का नाम है इस file का नाम क्या है कोई भी जित्ती भी सारी file है star का मतलब सारी की सारी मुझे निकाल के दे दो इसका प्योग हम करेंगे डिरेक्टर के अंदर सारी की सारी फाइलें जो भी है जिस भी फरकार की file है उन सब को लाने के लिए अब हम बात करते है specifically अगर मुझे कुछ चाहिए जिसे मैं बात करता हूँ तूसरा मेरे इस डिरेक्टर के अंदर मैंने एक वीडियो डाना था जिसका वीडियो का नाम था एक दो तीन डोट एमपी फोर अब मैं चाहता हूँ कि मुझे उस पर्टिकुलर डेटा को ही चाहिए तो मैं क्या करूँगा यह करूँगा डी आई आर वन डोट एम पी फोर इसके अंदर मैंने वन लिखा वहाँ पर वन टू त्री था अगर इसके अंदर एक, चार, पांच डोट ओम पी फोर नाम के अगर फाइल होती तो वह उसको भी निकाल के देता क्योंकि यह देखेगा कि फर्ष्ट नाम के अंदर किसके अंदर वन आ रखा है उन सभी को निकाल के देता हूँ अगर मुझे और स्पेसिफिक चाहिए होता तो मैं नाम लिख सकता हूँ यहाँ पर वन टू थ्री डोट एमपी फोर यह निकाल के देदेगा इसके अंदर यह यह निकाल के देदेगा तो हमने देखा कि डायरेक्टरी का उप्योग किसी परकार से क्या जाता है डायरेक्टरी के अंदर जाकर उसका किसे वी फोल्डर के अंदर कौन गौन जी फाइल है यह चेक करने के लिए और उसका हम तीन परकार से उप्योग करते हैं एक simple directory का जब BPO करते हैं तो DBF की जो file होती है database की जो file होती है वो आ जाती है जब star star लगाते हैं तो जो भी इसके अंदर file होती है वो सारी आ जाती है और तीसरा होता है कि आपको कोई specifically search करना हो specifically कोई file आपको पता है already या फिर इस file का type पता है आपको तो वो आप search कर सकते हो अब हम एक बात करते हैं कि मुझे एक नई file बनानी है नई table बनानी है यह मेरे पास already एक table है name और class मुझे इसकी copy बनानी है एक और दूसरी copy बनानी है जिसके अंदर भी नाम और class ही होगा तो मैं क्या गरूँगा अब मैं अगर जैसे सोच हूँ है तो मैं दो पूलम ले रही है इसके अगर हजार पूलम हो ऐसे लंबे एक दू टीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यह ऐसे तो अगर मैं ऐसे हजार पूलम की अगर कोई table बनाने लगो और मुझे इस प्रकार काम दस बार करना हो तो मेरा तो पूरा इस पर निकल जाएगा मुझे अगर किसी प्रकार की टेबल ही बनानी है तो क्यों न मैं इसको कोपी कर लो अगर मैं किसी टेबल की जिसकी साथ को पी बनानी है ज दूसरी बनानी है तो इसको को पी कर सकता हो कैंप है करने से क्या होगा कि मेरो सारी मैंथ करने के लिए pakai कि चाओ करने के लिए हम कोपी है को का यूज लेते हैं कि इसको कोपी करके कहा डानला है उमें वह हम पदा करते हैं उसका हम देख से अब शोथा अपनी जो है कि वह है कि कोपी इसका उप्योग कैसे किया जाता है इसका उप्योग एक्जांबल दो कि आपको बदाता हूं पहली बाद तो हम लिखेंगे यूज कौन सी ऐसी फाइल है या कि कौन सा इसा डेटाबेस है कौन से टेबल है जिसको हमें कोपी करना है तो यूज इंप कि इंप्लोई की जो फाइल है इसको यूज लेना शुरू कर देगा है अब इसके अंदर सेकेंड जो ओप्चन आएगा वो क्या आएगा कोपी स्ट्रक्चर तू और कहां कोपी करना है इसको यह भी तो बताना पड़ेगा ऐसे हवा में कोपी थोड़ी होगी तो कहां कोपी करना है हमें EMP1 या फिर STUDENT कोई भी जो भी आप अपनी नही जो टेबल का नाम रखना चाहे उसका आप नाम लगा सकते हैं कि इसका स्ट्रक्चर प्रोपी करके इसके अंदर डाल दो जैसी यह टेबल है उसी का स्ट्रक्चर उसके अंदर डाल दो ताकि मैं उसको वापिस यूज ले प टेबल बनेंगी उसके अंदर वही सारे फिल्ड्स होंगे जो इसके अंदर है तो आपने देखा कि हमने आज चर्चाएं कि कि किस परकार से हम किसी भी जो अपने पास ओल्ड़ी एक स्ट्रक्चर बनी हुई है किसी टेबल की उसका यूज लेकर उसको किस परकार से हम एडिट करके या फिर उसको हम डाइटरी में चेक कर सकते हैं या फिर हम उसी फाइल को किसी दूसरे टाइब की फाइल टेबल के अंदर कोपी कर सकते हैं तो हमने पहले पड़ा डिस्प्ले इस्ट्रक्चर का क्या मतलब हुआ कि हमारे पास ओडी टेबल है उसके अंदर क्या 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 अबुलेबल बड़ हैं हमने यह की देटा मालती है व्हाल हमने देखा इसके इनदर डिश्पले इसके बाद देखा यह था कि copy structure 2 इस structure को copy करके कहीं और डाल दो और डाल दो मतलब इसकी replica इसकी copy एक दूसरी file बना दो, एक table बना दो जो हमने देखा, employee से employee 1 में जाते हुए आज का video आपको कैसा लगा? आप मुझे जरूर बताएगा, इनके अंदर को confusing लगे आपको, आपको समझ में ना आए तो आप मुझे जरूर बताएगा वीडियो देखते रहें, घर पे पढ़ाई जरूर करते रहें ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद take care, ध्यान रखें अपना